हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम आपको बता रहे हैं प्रेगनेंसी के दौरान आपको ऐसी कौन सी चीज़ें खानी चाहिए जिसका सकारात्मक प्रभाव जो है आपके और आपके होने वाले बेबी पर पड़े। क्योंकि कई चीज़ें अगर हम ऐसी खाते हैं जिसका प्रभाव बहुत अच्छे तरीके से होता है और कई चीज़ों का बहुत नकारात्मक प्रभाव होता है, तो आप चीज़ें वही चूज़ कीजिए जिसका कि प्रभाव आप पर और आपके बच्चे पर सकारात्मक हो और बच्चे जो हैं पूरी तरह से स्वस्थ हों। तो उसके लिए प्रेगनेंसी के दौरान आप जब भी कोई चीज़ खाएं पूरा सोच समझ कर और उसके बेनिफिट्स जानकर ही खाएं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं REKHA NARAYAN आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। जो भी चैनल पर नए हैं जल्दी से नई नई जानकारियाँ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे थे कि आपको सकारात्मक कौन सी ऐसी चीज़ खानी चाहिए, पीनी चाहिए जिसका कि आपके बच्चे पर बहुत सकारात्मक प्रभाव पड़े और जो पूरे बेनिफिट्स हैं उस चीज़ के वो मिले। अक्सर जो है प्रेगनेंसी के दौरान जीरे का पानी पीने की सलाह दी जाती है, क्योंकि जीरे के पानी में बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो आपके डाइजेशन सिस्टम को बहुत अच्छा करते हैं। जीरे के पानी से जिन भी महिलाओं को अक्सर जो है गैस बनती है प्रेगनेंसी के दौरान, तो वो इस समस्या से बहुत जल्दी निजात पा सकती हैं, क्योंकि अक्सर गैस जब बनती है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और सांस जो है ऊपर नीचे होने लगता है। तो उसके लिए जो है आप जीरे का पानी रेगुलर पीजिए तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। अक्सर जो है कई महिलाओं को लूज़ मोशन यानी कि दस्त की शिकायत भी हो जाती है प्रेगनेंसी के दौरान, तो अगर वो जीरे के पानी को कंटिन्यूसली लेती हैं तो इससे बहुत ज़्यादा आपको प्रेगनेंसी के दौरान अक्सर जो है महिलाओं को पेट फूलने की समस्या, दर्द, जलन, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो उनका साम जिनका सामना करना पड़ता है। तो उसके लिए आपको जीरे का पानी बहुत फ़ायदा करता है, तो आप जीरे के पानी को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए। अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाती है तो अगर आप जीरे का पानी पीते हैं तो उससे आपके कैल्शियम की कमी तो दूर होगी ही, आपकी सेहत को बहुत फ़ायदा मिलेगा, बहुत पोषक तत्व आपको मिलेंगे। प्रेगनेंसी के दौरान अक्सर महिलाओं को जो है एनीमिया या जो है आयरन की कमी का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ता है। आयरन की कमी है तो वो आयरन की पूर्ति हो सकती है और साथ ही साथ एनीमिया की जो समस्या है वो दूर हो सकती है अगर आप जीरे का पानी लेते हैं तो। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें एक जीरे के पानी से बहुत फ़ायदा दे सकती हैं। तो आज हम आपको बता रहे हैं कि जीरे के पानी के क्या-क्या फ़ायदे हैं। अब उसको आपको बनाना कैसे है। लगभग एक चम्मच जीरा आप एक कांच के गिलास में जो है रात के समय भिगो कर रख दीजिए और सुबह उसको उबाल लीजिए और उबाल कर उसको छान लीजिए और उस पानी को थोड़ा-थोड़ा करके पूरे दिन में आप घुट-घुट करके पियेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट देगा। इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना चैनल को बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि सबसे पहले जो है नोटिफिकेशन आपको मिल सके।